नमश्कार दोस्तों क्या आपको पता है आप 60% तक ट्रेडिंग कॉस्ट में असानी से बचा सकते हैं और आपका जो पुराना फेवरेट डिसकाउन ब्रोकर है न वो आपका सारा प्रॉफेट धीरे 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 खा जा रहा है और आपको पता भी नहीं चलता आपको लगता है कि आप 20 से 40 रुपे ही तो दे रहे हैं प्रोकरेज में इससे क्या बिगर जाएगा पट आपको पता है वो आपके प्रॉफिट का बड़ा हिस्सा खा जा रहे हैं और आप जाने अंजाने में बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं मैं इस वीडियो में एक्स्प्लेइन करूंगा सिर्फ और सिर्फ एक मिनट में कि आप कैसे एक्च्वल में अपने ट्रेडिंग कॉस्ट को वन थर्ड तक वन थर्ड तक कम कर सकते हैं और महने के हजारों रुपे बचा सकते हैं अब नए ताइम तो इंडियाज फास्टेस्ट क्रोंग ब्रोकर यस ताइस एम स्टॉक इन नाइन मूंथ इस गेंड वन लाग प्लस वन लाग प्लस यूजर्स अन देडिट फोर करोर ट्रेड्स जिसमें से एक्सोत तीस करोर की मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी भी रीटेल इंवेस्टेस ने अवेल करी एक्सोतीस करोर की मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी M stock is adding one client in every 30 seconds तो फिर आप भी जमाने के साथ चलो न करो बाई बाई टाटा पुराने stock brokers को अब मैं आपको कारण बताता हूँ कि क्यों मैंने और मेरे students ने switch किया M stock पर तब बोलोगे sir क्यों परचार कर रहे हो कोई फायदे हैं तब ही मैं बता रहा हूँ अपने viewers को देखो हमने छोटी सी calculation करी हमने intraday में ITC का share 378 का 378 रुपे का buy किया और 2 रुपे profit में यानिकि 380 का sell किया total 200 quantity थी तो हमारा profit आया 2 रुपे का तो टोटल होगे 200 quantity मतलब 400 रुपे तो अभी ज्यादा खुश होने की बात नहीं है अब इसमें से आपके खर्चे कटेंगे तो जो आपका पूरा ना फेमस प्यारा ब्रोकर है वो 40 रुपे ब्रोकरिज का कटेंगा और लगवग 3400 रुपे टाक्स से कटेंगे क्योंकि GST भी जादा लेगा जो ब्रोकरे जादा है तो so you can see from this example कि आपके 400 रुपे में से 74 रुपे चार्जेज में कट गया है जो की होते हैं लगवग 18% हापके प्रोफिट का 400 का सुना आपने कौर से 18% हापने अपने प्रोफिट का दिया खलास वो भी M-Stock पर आपको सिर्फ other चार्जेज देने पड़ेंगे वो होंगी लगवग 27 रुपे जो कि 400 का लगवग होता है मात्र 6% सिर्फ 6% और आपका ट्रोडिंग कोस्ट 18% से घटके 6% हो जाता है यानि कि 1 3rd तेखो आप बोलो कि सर मैं बहुत बड़ा ट्रेडर करता हूँ तो मेरे को कहां ज़्यादा डिफरेंस आएगा पर सो चुकि से आप 18% कोस्ट का दे दे रहे और दिन में अगर पांचे बार ट्रेड कर रहे तो सोचो आपकी कोस्ट कितनी हो गई सेव लॉट हीर सो इकन कंपेर फॉम दिस लिस्ट एंसी कितना बच रहा है आपका एंप स्टॉक के पॉपलर होने का कारण सिफ ब्रोकरिज नहीं है दूसरा इसका कारण है मार्जिन ट्रेडिंग फैसलिटी यह प्री प्लेज देते हैं यानि कि आपको खरीदना है टाटा म स्टॉक का पर डिलीवरी उठा सकते हैं वह 20-25% मार्जिन दे करके हां इसका मंथली इंट्रेस्ट लगता है लगवग पॉना परसेंट पर आप मिलको बताओ पॉना परसेंट यह इंडस्टी में सबसे कम है और कौन देता है आपको पैसा पॉना परसेंट मंथली इंट्रे है लगवग 7.99 के आसपास का इंट्रस्ट है और मेरा एसेट पुरानी कमपनी है लगवग 25 सालों से यह बिजनेस में है एम स्टॉक जो एसेट मेरा एसेट मूचल फंड है देर मेंटेनिंग अरौं 51 लाक क्लाइंट्स पॉर्टफोलियो और मैंनेजिंग ओवर 1 लाक करोर एसे टेंडर मैनेजमेंट तो बहुत पुरानी है ट्रस्ट वर्दी है कोई टेंचन ही नहीं है तो अगर आपको म्यूचल फंड में भी खरीदना है तो आप आसाने से यहां पे 5000 से ज्यादा म्यूचल फंड स्कीम में इंवेस्ट कर सकते हैं और वो भी बिना किसी कमिशन के है ना कमाल की बाद मैंने अपना अकाउंट जीरो ब्रोकरेज और मार्जिन ट्रेडिंग फेसिलिटेट देख करके खोला था बट एक्च्वल में फिर मैंने देखा कि अगर हम यहां ऑप्शन ट्रेडिंग करें तो क्या यह इजी है एंड आपको हम सॉफ्वेर है उस पर आ मैं एक स्विंग ट्रेडर हूं और मुझे टेक्निक आसिस भी देखनी होती है मैं न्यूस के ओपर भी नजर रखता हूं और मुझे अभी तक इसमें कोई प्राबलम नजर नहीं है सॉफ्वेर में इन फैक्ट टेक्निकल फंडरमेंटल और ऑप्शन का सारा डेटा एक ही प इसके आलावा बास्केट और की फैसलिटी भी है आप टूल मैंनू में जाकरके बास्केट और अपनी इसको फिक करते हैं अन। चाहते हैं और वन क्लिक में एक्जीक्यूट हो जाते हैं इनका लेटेस्ट न्यूस का लाइफ फीड लाइव मार्केट में आता रहता है और काफी अपडेटेड है इसका बड़ा फायदा है नहीं नहीं ट्रेडिंग ऑपोशीटी मिलती है एक तो दूसरा मेरा इंटरेटेट में अजर अचानक से प्राइस में उच्छाल आ गया तो मुझे पता चल जाते हैं कि यह उच्छाल क्यूं आया है यहां पर और मैं अपनी पोशीशन को स्कार आफ कर सकता हूं जा नहीं पोशीशन बना सकता हूं आप यहां देख सकते हैं कितनी सारी न्यूज इन्होंने दी भी है बस एक प्रॉब्लम जो मुझे दिखी ट्रेडिंग टर्मिल पर से भी एक्स्चेंज के चार्जर और स्टेक्स की जो क्यालकूलेशन है वो सही नहीं दिखी मुझे पर वो बाद में सैटलमेंट में सही हो जाती है वो थोड़ा सा बफर रखते हैं 0.03% का अकाउंट ओपनिंग जो है पेपर लेस है पांस से दस मिनट में मेरा अकाउंट खूल गया था अब भी खुलवा सकते हैं या प्रेडिंग और डिमेट अकाउंट और इसका जो लाइक टाइम फ्री ब्रोकरी जा अकाउंट है वो 999 प्लस GST में ओपन हो जाता है अगर आपको AMC नहीं देनी साल की मतलब कभी भी लाइब में AMC नहीं देनी तो आप 999 रुपे देखे टेंसेन फ्री हो सकते हैं मुझे यहाद है मेरा एक ब्रोकर था उसमें मेरी एकाउंट मैंने खुलवाया पांस साल में भूल गया तो पैसा डूबने का है या ब्रोकर के भागने का ऐसा कोई डर नहीं है तो फिर आपको सोचना क्या है देरी किस बात की है जमाने के साथ चलो अब ट्राइ करके देखो AMC गिम्मी योर फीड़बैक I'm giving link in description check it out और जो भी आपको अच्छा बुड़ा जो भी लगता है AMC के बारे में वो comment box में मेरे साथ लिख है and I'm sure आपको काफी पसंद आएगा M-Stock investments in securities markets are subject to market risks read all the related documents carefully before investing